ये है वाराणसी के निवासी तुलसी संजय जोशी। इनका परिवार हर साल तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जाता है, वहां से प्रसाद के लड्डू को घर लेकर आता है। लेकिन जब से ये खबर सामने आई है कि लड्डू में इस्तेमाल होने वाले घी में चर्बी पाई गई है, तब से पूरा परिवार परेशान है। इसे शब्दों में बयां करना मुश्किल है। अब इसी को देखते हुए इनके परिवार ने कुछ ऐसा कर दिया है जो किसी ने सोचा भी नहीं होगा। दरअसल तिरुपति बालाजी के प्रसादम में मांस और चर्बी मिलने के बाद से देश भर में बवाल मच गया है। इस विवाद के बीच संतों में भी खासा नाराजगी देखी जा रही है। इस बीच वाराणसी में अब तिरुपति जाने वाले भक्त इस पाप को धोने के लिए शुद्धिकरण का सहारा ले रहे हैं। दरअसल भक्त मंदिरों और घाटों के किनारे पंचगव्य के माध्यम से अपने शरीर और मन का शुद्धिकरण करवा रहे हैं। सोमवार को पांडे घाट स्थित एक मंदिर में एक परिवार ने शुद्धिकरण के जरिए अपने पापों को धोया।
लेकिन अब विगत दिनों में जो हम लोगों ने न्यूज़ में जो समाचार सुने, उससे हम लोग बहुत आहत हुए हैं। और ये एक ऐसी पीड़ा है जिसको हम ज़्यादा लोगों को शेयर भी नहीं कर पा रहे, क्योंकि बताने से ये दुख बढ़ जा रहा है। ये हमारी सबसे बड़ी दुविधा है। तो इसको अब हम कैसे ख़त्म करें, इसके लिए हम लोग एक पद्धति अपना रहे हैं जिसमें हम पंचगव्य से अपना आचमन करते हैं, जिससे शुद्धिकरण होता है और मन शुद्धि और तन शुद्धि दोनों ही इसमें निहित है। तो जब हम ये चीज़ करते हैं तो इससे हमारे मन की भी शुद्धि होती है और तन की भी शुद्धि होती है। और मैं सभी लोगों से ये आग्रह भी करूंगा कि जितने लोग वहाँ जा रहे हैं, जिनके सेंटिमेंट आघात हुए हैं या जिन्होंने ये सोचा कि हम लोगों ने ऐसा चीज़ खा करके गलत किया, तो उस कृत्य को सही करने के लिए हम शुद्धिकरण की प्रोसीजर अपनाते हैं।
सनातन धर्म में शुद्धिकरण के लिए पंचगव्य का इस्तेमाल होता है। इस प्रोसेस में गाय के गोबर, गोमूत्र, दूध, दही और घी का इस्तेमाल होता है। इन सामग्रियों से पंचगव्य तैयार किया जाता है और फिर वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ इस प्रक्रिया के माध्यम से शरीर की शुद्धि की जाती है। ये प्रक्रिया न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक शुद्धता के लिए भी जरूरी मानी जाती है। काशी के विद्वान तुलसी कमलाकांत ने बताया कि जिन लोगों ने तिरुपति बालाजी का दूषित प्रसाद खाया है, वो अब पंचगव्य के जरिए शुद्धिकरण कराने आ रहे हैं। शास्त्रों में पंचगव्य के माध्यम से शुद्धिकरण का विधान प्राचीन काल से चला आ रहा है। तिरुपति बालाजी के प्रसादम में मांस और चर्बी के मिलने के बाद से भक्तों का शुद्धिकरण की ओर बढ़ता रुझान ये दिखाता है कि धार्मिक विश्वास और परंपरा के प्रति उनकी आस्था कितनी गहरी है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं और आपको ये जानकारी कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें local18।